हाय एवरीवन, एपिसोड फोर की स्टार्ट में हम देखते हैं कि त्यान रेड कलर की लिपस्टिक लगा के ल्यूशी के ऊपर टेस्ट करती है और फिर ल्यूशी को चक्कर आने लगता है तो त्यान उसका हाथ पकड़ लेती है और देखती है कि वो ठीक हो गया है। तो त्यान हंसकर उसे कहती है कि यानी सच में तुम्हें रेड कलर को देखकर चक्कर आते हैं और मेरे टच करने से तुम ठीक हो जाते हो। तो ल्यूशी इसे खींच लेता है और त्यान इसके ऊपर गिर जाती है और फिर त्यान उठने को कर रही होती है पर ल्यूशी इसे जाने नहीं देता। तभी असिस्टेंट इन लोग को आकर देख लेता है और कहता है कि आप लोग अपना कंटिन्यू रखो और फिर वो बाहर चला जाता है। फिर त्यान बहुत ही शाय हो जाती है और वो ल्यूशी को उसके सनग्लासेस पहना देती है। फिर ल्यूशी त्यान से कहता है कि अब तुम मेरे बारे में जान ही गई हो तो मुझे तुमसे कुछ बात करनी है, लेकिन उससे पहले तुम ये रेड कलर की लिपस्टिक पोछो क्योंकि मुझे तुमसे सनग्लासेस हटा के बात करनी है। फिर त्यान सनग्लासेस हटा देती है और ल्यूशी इसे अपनी बीमारी के बारे में सब कुछ समझा देता है कि मुझे ब्लड फोबिया है और वो इतना ज़्यादा हो गया है कि अब खाली मैं रेड कलर भी देख लेता हूँ तो मैं चक्कर खा के बेहोश हो जाता हूँ और तुम्हारे टच करने से मैं ठीक हो जाता हूँ। तो त्यान कहती है कि लेकिन मेरे ही टच करने से क्यों? तो ल्यूशी से कहता है कि ये तो मुझे भी नहीं पता। तो त्यान कहती है कि अगर ऐसी बात थी तो तुम मुझे डायरेक्टली भी तो बता सकते थे ना, आखिर तुम बातों को घुमा कर मुझे अपनी असिस्टेंट क्यों बनाना चाह रहे थे? तो ल्यूशी कहता है कि अगर मैं तुम्हें सच बता देता तो तुम मेरा वीक पॉइंट जान जाती और तुम इसके ज़रिए मुझे ब्लैकमेल कर सकती थी। तो त्यान कहती है कि मैं इतनी बुरी भी नहीं हूँ। तो ल्यूशी कहता है कि लेकिन तुम मेरे खिलाफ ग्रजेस तो पाल रही थी ना। तो त्यान कहती है कि अगर तुम ऐसे ही एरोगेंट बिहेव करोगे तो कोई भी तुमसे ग्रजेस पाल लेगा। फिर ल्यूशी कहता है कि मिस त्यान देखो मेरे पास एक आइडिया आया है, क्यों ना मैं तुम्हें पर्सनल असिस्टेंट के साथ साथ टॉय डिज़ाइनर भी बना दूँ। तो त्यान कहती है कि ये आइडिया सही नहीं है, पहले मैं टॉय डिज़ाइनर बनना चाहती हूँ और उसके बाद मैं तुम्हारी असिस्टेंट बनूंगी। तो ल्यूशी इसकी शर्त मान लेता है। फिर त्यान कहती है कि चलो ठीक है, अब मैं तुम्हें अपनी बाकी और कंडीशंस बताती हूँ। फिर नेक्स्ट डे आ जाता है और त्यान कंपनी की बाहर ही खड़ी होती है और वो बहुत ही खुश होती है और वो सोचती है कि आज से मेरा ड्रीम स्टार्ट हो गया है। और फिर वो सिक्योरिटी गार्ड को कंपनी की आईडी दिखाकर अंदर आती है और फिर ऑफिस में आने के बाद असिस्टेंट टैंग तियान को समझा रहा होता है कि वो आज से ल्यूशी की पर्सनल असिस्टेंट बन गई है तो उसे उसके सारे काम करने होंगे। फिर तियान ल्यूशी के ऑफिस में आ जाती है और ल्यूशी से बताता है कि अब से तुम मुझे रेड कलर को देखने से प्रोटेक्ट करोगी, ठीक है? तो तियान कहती है कि ठीक है, मैं अपना काम समझ गई हूँ, तो अब मैं डिज़ाइन डिपार्टमेंट में जा रही हूँ अपनी जॉब करने। तभी ल्यूशी देखता है कि तियान की हेयर क्लिप सही नहीं है तो वो उसकी हेयर क्लिप सही से लगाता है। तभी इतने में असिस्टेंट टैंग एक एम्प्लॉय के साथ यहीं पर ही आ रहा होता है और ये दोनों ल्यूशी और तियान को ये सब करते हुए देख लेते हैं और कहते हैं कि हम दोनों ने कुछ नहीं देखे। फिर ल्यूशी असिस्टेंट टैंग से कहता है कि तियान को डिज़ाइन डिपार्टमेंट में लेके जाओ और उसे काम समझा दो। फिर असिस्टेंट तियान को डिज़ाइन डिपार्टमेंट में ले आता है और वहाँ के सभी एम्प्लॉय से मिलवाता है।
और डिज़ाइन डिपार्टमेंट की डायरेक्टर को बता देता है कि त्यान को भी उसका काम समझा दो। फिर डायरेक्टर त्यान को सारी डॉक्यूमेंट्स अरेंज करने का काम दे देती है और त्यान अपना काम करना स्टार्ट कर देती है। और यहाँ पर ल्यूशी अपने असिस्टेंट से त्यान की सारी डिटेल्स वगैरह पूछ रहा होता है और असिस्टेंट उसे बता रहा होता है कि डायरेक्टर से मैंने बात कर लिया हूँ कि त्यान को अभी कोई डिटेल वर्क ना दिया जाए, ताकि बॉस जब भी आप मिस त्यान को बुलाए तो वो यहाँ पर आकर आपका काम कर सके। तो लूशी कहता है कि ठीक है, एक काम करो, त्यान को यहाँ पर बुलाओ। तभी इतने में ल्यूशी को ध्यान आता है कि त्यान ने इसे कौन सी शर्तें बताई थी और त्यान ने ल्यूशी से बोली थी कि तुम्हें जब भी मेरी ज़रूरत पड़ेगी तुम मुझे बुला सकते हो, लेकिन अगर कोई ज़रूरी काम ना हो तो मुझे मेरे काम के बीच में डिस्टर्ब मत करना। और हाँ, मैं चाहती हूँ कि हम दोनों थोड़ा लो प्रोफाइल रखें, क्योंकि मैं चाहती हूँ कि मेरी पर्सनल असिस्टेंट की जॉब एक सीक्रेट हो और कंपनी में बाकी एम्प्लॉयज़ को ये ना पता चले, नहीं तो वो लोग हम दोनों के बीच के रिलेशन को गलत समझ लेंगे। फिर ल्यूशी सोचता है कि त्यान ने बोली थी कि मुझे सबको नहीं पता लगने देना है, तो वो अपने असिस्टेंट से कहता है कि तुम रहने दो, मैं खुद ही उसको बुला कर लेकर आता हूँ। फिर ल्यूशी डिज़ाइन डिपार्टमेंट में आ जाता है और जाकर बारी बारी सभी एम्प्लॉयज़ के काम को देख रहा होता है और फिर वो बारी बारी सबके पास जाने के बाद त्यान के पास भी आ जाता है और उसे कहता है कि जल्दी अपना काम ख़त्म करो और मेरे पास आओ, मैं बाहर तुम्हारा वेट कर रहा हूँ। और ये बोलकर ल्यूशी यहाँ से चला जाता है। पर सारे एम्प्लॉयज़ की नज़र तो इन दोनों पर ही थी और सभी को शक हो जाता है कि इन दोनों का कुछ तो चल रहा है। और फिर त्यान के जाने के बाद सभी एम्प्लॉयज़ आपस में बात कर रहे होते हैं कि लगता है कि ये त्यान कोई मामूली सी एम्प्लॉय नहीं है, बल्कि ये बॉस की सीक्रेट लवर है। और यहाँ दूसरी तरफ ल्यूशी त्यान को बाहर हवा खिलाने लाया होता है और वो साथ ही साथ उसके हाथ के ऊपर हाथ टच करके रखा होता है। और फिर त्यान बहुत ही परेशान हो जाती है और कहती है कि बॉस, वैसे आपने मुझे इतने छोटे से काम के लिए क्यों बुलाया था, और वैसे भी यहाँ पर कोई रेड कलर है ही नहीं, तो हम लोग कितने देर तक ऐसे हाथ टच करके बैठे रहेंगे। तो लूशी कहता है कि क्या तुम खुश नहीं हुई, मैं तुम्हें यहाँ पर काम के नाम पर बाहर हवा खिलाने लाया हूँ। तो त्यान कहती है कि thank you मेरे लिए इतना सब कुछ करने के लिए, लेकिन आज मेरे काम का पहला दिन है, इसलिए प्लीज़ आप मुझे दोबारा से ऐसे छोटे से काम के लिए डिस्टर्ब मत करना। और वो जानबूझ के इसे दिखाने के लिए केक का चम्मच गुस्से में मोड़ देती है और ल्यूशी ये देखकर डर जाता है। फिर त्यान कहती है कि हमें अब वापस चलना चाहिए। तो ल्यूशी कहता है कि ठीक है, वैसे भी असिस्टेंट मुझे पिक करने आया होगा। और ये बोलकर ल्यूशी यहाँ से चला जाता है। तभी त्यान से मिलने उसकी फ्रेंड रोज़ यहाँ पर आई होती है और वो बहुत ही परेशान होती है और त्यान से अपना दुखड़ा रो रही होती है कि उसकी बॉस ने आज उसे ऑर्डर दी है कि वो एक हफ्ते के अंदर किसी फेमस बॉस का इंटरव्यू लेकर आए, तभी वो उसे काम पे रखेंगी। फिर त्यान इसे कहती है कि चलो मैं तुम्हारी हेल्प करती हूँ, मैं तुम्हें अपने बॉस का इंटरव्यू दिला देती हूँ, फिर शायद तुम्हारा काम हो जाएगा। तो रोज़ बहुत ही खुश हो जाती है और कहती है कि ठीक है, फिर जल्दी से मेरे लिए ये काम कर दो। फिर त्यान ऑफिस में होती है और वो सारे डॉक्यूमेंट्स वगैरह लेकर कहीं जा रही होती है। तभी वो एक एम्प्लॉय से टकरा जाती है और इसके सारे पेपर्स वगैरह नीचे गिर जाते हैं, तो वो एम्प्लॉय इसकी हेल्प कर रही होती है। पर तभी इतने में वो एक एम्प्लॉय इसका एक पेपर देखकर एकदम ही शॉक हो जाती है और फिर जल्दी से जाकर सारे डिज़ाइन टीम को ये गॉसिपिंग बताती है कि त्यान बॉस को लव लेटर लिख रही है और वो बॉस को आज प्रपोज करने वाली है। दूसरी तरफ हम देखते हैं कि लूशी ऑफिस में होता है, तभी असिस्टेंट उसे आकर ये रूमर के बारे में बताता है कि पूरी डिज़ाइन टीम में ये रूमर फैल गई है कि मिस त्यान आपके लिए लव लेटर लिख रही है और वो आज आपको प्रपोज करने वाली है। ये सुनकर तो लूशी भी शॉक हो जाता है। और यहाँ त्यान अपना काम कर ही रही होती है, तभी इसको रोज़ का मैसेज आता है और वो इसे पूछती है कि क्या तुम्हारे बॉस इंटरव्यू के लिए मान गए हैं। फिर त्यान ल्यूशी को मैसेज करती है कि बॉस क्या आप फ्री हो, मुझे आपसे कुछ बात करनी है। और यहाँ पर ये मैसेज पढ़ने के बाद तो ल्यूशी का कंफर्म हो जाता है कि सच में त्यान को मुझसे प्यार हो गया है। आखिर मैं हूँ ही इतना हैंडसम कि सारी लड़कियाँ मुझे पसंद करती है। लेकिन अब मुझे त्यान से थोड़ी दूरियां बनानी होगी क्योंकि उसे मिसअंडरस्टैंडिंग्स हो गई है कि मैं उससे इतना अच्छे से बिहेव करता हूँ तो मैं भी उसे पसंद करता हूँ। तो असिस्टेंट कहता है कि शायद आप गलत समझ रहे हैं, मुझे नहीं लगता कि मिस त्यान आपको पसंद करती है। तो लूशी कहता है कि गलत फहमी नहीं हो सकती, आखिर मैं इतना हैंडसम हूँ तो वो मुझे क्यों नहीं पसंद करेगी। लेकिन अब क्योंकि मुझे त्यान के साथ डिस्टेंस मेंटेन रखना होगा, इसलिए ठीक है डॉक्टर से मिलने मैं अकेले ही चला जाता हूँ, त्यान को लेकर मैं नहीं जाऊँगा। दूसरी तरफ त्यान ऑफिस के लिए ही आ रही होती है, तभी उसे ल्यूशी का मैसेज आता है कि मैं अभी बिजी हूँ। तभी त्यान देखती है कि ल्यूशी लिफ्ट में जा रहा है, तभी वो भागते हुए जाती है पर लिफ्ट इतने में क्लोज हो चुकी होती है। तो त्यान सीढ़ियों से नीचे जाने लगती है और यहाँ पर ल्यूशी अपने असिस्टेंट के साथ लिफ्ट में बातें कर रहा होता है कि लगता है त्यान मुझे बहुत ही जल्दी में प्रपोज करने वाली है, लेकिन मैं उसके मुंह पर साफ मना करके उसका दिल नहीं तोड़ना चाहता हूँ, इसलिए मैं उससे दूर रहूँगा। और फिर वो त्यान के लिए एक सैड सॉन्ग गा रहा होता है। तभी इतने में लिफ्ट ओपन होती है और सामने ही त्यान को देखकर ल्यूशी एकदम ही शॉक हो जाता है। और इसी के साथ ये एपिसोड यहीं पर ही ख़त्म हो जाता है। तो मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में।